Hi everyone, welcome to Magnet Brains Hindi Medium, जहां पे आपको मिलती है बिल्कुल ही free and quality education. This is your English educator Palak Rakhyani. इस सेशन में हम बात करेंगे class 9th Bihar board की English Chapter 1 के questions and answers की। चैप्टर का नाम है dharam juddha, जिसे हमने पिछले ही यानी Previous Video में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। एक्सप्लेनेशन कंप्लीट है, सो कुछ भी मिस हो गया हो don't worry, description में सभी लिंक्स दी गई हैं। सो, इस पूरे सेशन में आपकी बुक्स में जितने भी इन बिटवीन क्वेश्चंस हैं या बाद में लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस हैं, कॉम्पोजिशन है जैसे पैरा एंड लेटर राइटिंग जो कि बुक में दिया है उसे डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के बिल्कुल एंड तक बने रहना ताकि आपके सारे डाउट्स जो हैं क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। Before we move on let me also tell you कि आपको मिलते हैं हमारे चैनल पे Expert Teachers द्वारा बनाए गए नोट्स, जिनसे बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी भाई, तो इसकी भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दी गई है। Let's begin with the session and of course you keep a pen and short copy, छोटू सी कॉपी बना लेना है ना, बहुत मोटी कॉपी नहीं बनानी है, मैथ्स जैसा रजिस्टर नहीं होगा, छोटी सी पतली सी कॉपी बना लो ताकि क्वेश्चन आंसर नोट करते जाओ, ठीक है। चलो now answer the following questions briefly, page number 7 for your convenience. आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पे पेज नंबर भी लिख दिया है, तो पेज नंबर 7 पे आ जाओ। उस पर जो है, अ, बॉक्स करके ना क्वेश्चंस हुए होंगे, तो उन्हें भी मैंने कवर किया है because those are important, exam में पूछ लिए जाते हैं। तो अगेन क्विकली से dharam juddha एक बार अपन रिकॉल कर लेते हैं ना भाई। dharam juddha अर्जुन देव जी ने लिखा है, राजस्थानी जो हैं वो भाई पोएट रहे हैं, लेखक रहे हैं वहाँ के। तो उनका dharam juddha देने का मतलब क्या था, dharam juddha इज धर्म युद्ध, यानी राइटसनेस के लिए खड़े रहना, अपने हक अपने अधिकार के लिए खड़े रहना। तो बेसिकली यहाँ पे एक young girl, young educated girl है जिसका नाम है पद्मा, उसके ऊपर ये कहानी है। वो अपने पेरेंट्स से, माँ बाप से पूछती है कि एक औरत की पहचान यानी what is the identity of a woman, क्या ये मैरिज तक ही सीमित रहती है, यानी शादी से पहले पापा के साथ पापा का सरनेम, उसके बाद हस्बैंड का, तो क्या उसकी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं है? तो इसी पे बेस्ड जो है पूरा हमारा लेसन था जिसे हमने अच्छे से समझा है। अब आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। Question number 1, what was the question that Padma wanted to know from her parents? तो अब क्वेश्चन पूछता है कि ऐसा क्या सवाल था जो पद्मा अपने पेरेंट्स से पूछना चाहती थी। अब एक चीज ध्यान देना बेटा, तुमको मानती हूँ बहुत नॉलेज होगा, लेकिन हमेशा तुम्हें देखना है कि क्वेश्चन कितने मार्क्स का है। अगर वो ब्रीफली वाला है, 1 या 2 मार्क्स का है, तो बहुत ज़्यादा मत लिखना पैराग्राफ्स, ठीक है। 1 मार्क में तो तुम्हें जो है एग्जैक्ट आंसर ही देना है, राइट। बहुत ज़्यादा कॉपी भरने से मार्क्स नहीं मिलते हैं। अच्छा आंसर लिखो, सही आंसर मिलो लिखो, मार्क्स बिल्कुल मिलेंगे। So the answer is Padma wanted to know from her parents what the identity of a woman was, यानी वो अपने माँ बाप से जानना चाहती थी कि एक औरत की पहचान क्या होती है। So this is your short and sweet answer. आगे आते हैं question number 2, How many brother and sisters did Padma have? Padma के कितने भाई बहन थे? तो थोड़ा दिमाग लगाना, जब हमने पढ़ा था कॉन्वर्जेशन जैसा ही था ये पूरा लेसन, तो उसमें लिखा था मम्मी कहती हैं कि our only child, our only child. Padma को कहती हैं कि तुम हमारी ओनली चाइल्ड हो। तो बेटा यहाँ ओनली चाइल्ड का मतलब होता है इकलौती बेटी या इकलौता बच्चा। तो कॉमन सेंस लगाओ ना भाई कि यहाँ पे उसके कोई भी भाई बहन नहीं थे। She was the only child of her parents. Okay, बहुत ज़्यादा बड़ा करके मत लिखना इसको, जीरो ब्रदर जीरो सिस्टर नहीं, right? Short and sweet answers because you guys are now in class 9th. Moving on to question number 3, why was Padma unhappy with her father? Padma जो है अपने पिता से नाखुश क्यों थी, क्या दिक्कत थी उसको? So she was unhappy with her father as she thought that he cared more for money than for her. यानी अपनी मम्मी से कॉन्वर्जेशन करते हुए उसने कहा था कि पापा को जो है ना पूरे टाइम पैसे की लगी रहती है, मेरे से तो वो प्यार करते ही नहीं है, यानी उनको पैसे की ज़्यादा चिंता है। ठीक है, चलिए question number 4, for whom is life hell according to Padma's mother? Padma की माँ के अनुसार किसका जीवन जो है नर्क जैसा हो जाता है? तो हमें याद है जब पद्मा ने कहा था कि ऐसी औरत जिसके हस्बैंड की डेथ हो गई तो उसकी क्या आइडेंटिटी है, तो मम्मी कहती हैं कि according to Padma's mother life is hell for the woman whose husband is dead. जिसका पति मर जाता है ऐसा उसकी माँ मानती है, उसकी जीवन जो है नर्क बन जाता है। ऐसी क्यों थिंकिंग है? क्योंकि वो सोचती हैं कि एक वुमेन की आइडेंटिटी उसके हस्बैंड से होती है, राइट? चलो, राइट तो नहीं है पर मेरा राइट कहने का मतलब था कि ये आंसर जो हमारा लेसन है उसके हिसाब से सही है। ठीक है, चलो question number 5, what according to Padma is the identity of the human race? तो पद्मा के हिसाब से ह्यूमन रेस यानी मानव की जो प्रजाति है उसकी आइडेंटिटी, उसकी पहचान कौन है? So according to Padma the identity of the human race is the identity of a woman. यानी जो आदमी है, जो वुमेन है, वो एक ही है। हम कहते हैं ना मानव जाति, तो भाई मानव जाति में है ना, ये अपन कहते हैं मानव जाति, तो ह्यूमन रेस में सिर्फ मैन थोड़ी ना आता है, मैन प्लस वुमेन दोनों आते हैं, क्योंकि भाई नेचर ने बनाया है, एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। नहीं रह सकते का मतलब साथ की बात नहीं कर रही हूं मैं, अगर मैन का ज़रूरत है सोसाइटी में तो वुमेन का भी इक्वल ही ज़रूरत है। I hope it is very clear. चलो अच्छा, एक चीज़ और है, मुझे कहीं ना कहीं ये बात डिस्कस करनी थी, मैं अभी कर लेती हूँ कि इक्वल जब हम ये वर्ड कहते हैं, है ना, अब इसको काफ़ी लोग जो है ना गलत समझ लेते हैं। Equality, when we talk about equality, बेटा इक्वालिटी का मतलब ये नहीं होता है कि अगर आदमी जो है 50 किलो का कोई सामान उठा रहा है तो औरत भी जो है 50 किलो का सामान उठा सकती है। This is not equality. Equality is equality for rights, right to speech, right to expression. हमें पता है कि Males have a little bit more muscle power, लेकिन फीमेल्स हैव मोर पेशेंस। तो इक्वालिटी का मतलब ये है दोनों की खूबियां समझ के उनको सही तरह के राइट्स देना। सेरिब्रल इक्वालिटी, जैसे हम मान सके कि अगर वुमेन को लीडिंग, अगर मैन को लीडिंग पोजीशन मिल सकती है एक मैनेजर की, तो वुमेन भी वो पोजीशन ले सकती है। दीज टाइप ऑफ इक्वालिटी। अगर एक आदमी की अपनी खुद की आइडेंटिटी है, है ना, तो वुमेन की भी अपनी खुद की आइडेंटिटी हो सकती है। ये है equality. I hope it is clear. चलिए now let's come to long answer questions. आपका जब चैप्टर खत्म होता है तो उसके बाद जो आंसर्स आते हैं, now these are long answer questions, तो इसमें आपको कहानी थोड़ी एक्सप्लेन करनी होगी। So coming to question number one, father cares more for money than for me, why does Padma say so? तो पद्मा ने ये लाइनें कही थी कि पापा को जो है मुझसे ज़्यादा पैसे की चिंता रहती है, तो ऐसा पद्मा ने क्यों कहा, पहली चीज़। दूसरा क्या है, have you ever felt like Padma, क्या आपको भी पद्मा ने जो फील किया ऐसी फीलिंग आई है, explain. So I tell you, कभी भी किसी एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चंस पूछ लिए गए, जैसे यहाँ एक है और दो है, तो डू रिमेंबर कि तुम्हें दोनों आंसर देने हैं। होता क्या है, फ्लो फ्लो में लिखते हैं तो पहला वाला लिखा है, दूसरा भूल जाते हैं। सो आप पैरा चेंज करके दोनों के आंसर्स जरूर लिखेंगे। एंड अगेन किसी क्वेश्चन में आता है have you ever felt like Padma, तो कोशिश करो बिल्कुल मेरे जैसे ना छाप के आंसर मत लिखो, show your own creativity as well. यहाँ मैं आपकी हेल्प करती हूँ, आइडिया देती हूँ, कुछ नए वर्ड्स देती हूँ, लेकिन you are free, super free to use your own creativity. So आगे आते हैं, पहले का आंसर देखो मैंने दिया है एंड पैरा चेंज करके दूसरे का आंसर दिया है। So the first answer is Padma says so because she finds her father lacking in emotions. Lacking का मतलब होता है कमी, किसी चीज की कमी होना। तो पद्मा ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उसे लगता है उसके पापा में ना इमोशंस की कहीं ना कहीं कमी है। अब इमोशंस का मतलब ये नहीं कि वो उससे प्यार नहीं करते थे, ऐसा नहीं है यार, पापा है, फादर है, कहीं के भी हो, they have feelings for their kids. But यहाँ पे मोर इमोशन वो कहती थी कि अगर मैं बेटी हूँ तो उन्हें मुझे ये सब बताना चाहिए कि मेरी आइडेंटिटी क्या है, मेरी पहचान क्या है, I am someone, I have the strength to do it. तो कहीं ना कहीं उसे ऐसा लगता था। She thinks him incapable of loving, उसे लगता था कि वो जो है इनकेपेबल मतलब है कि केपेबल नहीं होना, प्यार करने के जो है काबिल नहीं थे वो उसको। इन हर ओपिनियन, उसकी राय में, her father gives more importance to money than to her. So ये उसका ओपिनियन था कि उसके पापा जो है उससे ज़्यादा पैसे को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे। ठीक है, तो ये तो अपना इतना आंसर हो गया। अब have you ever felt like Padma, तो ये जो है मैंने एक बेसिक टाइप का आंसर दिया है। आप ज़रूरी नहीं है पर्सनल आंसर्स भी दो कि आपके साथ ऐसा हुआ है, आप थोड़ा उसको मेडअप भी कर सकते हो, बस आपको इंग्लिश और ग्रामर बिल्कुल करेक्ट लिखनी है। जैसे ये मेरा मेडअप आंसर क्या है, Sometimes when my parents do not give me time or listen to me with proper care and attention, I also feel like Padma, neglected and unwanted. तो मैंने लिखा कि कभी कभार अगर हमारे पेरेंट्स भी मेरी बात नहीं सुनते हैं, प्रॉपर केयर अफेक्शन नहीं देते हैं, अपने काम में बिजी रहते हैं, तो मुझे भी जो है निग्लेक्टेड लगता है कि जैसे लेफ्ट आउट होता है ना, अनवांटेड, कि यार शायद पता नहीं हम बोझ तो नहीं है इनके ऊपर, ऐसा करके। On such occasions I feel that I am no more than a commodity to my parents, only an object to gratify their sense of achievement. तो कभी कभार और ऐसा होता भी है कि देखो बच्चे पैदा करना is a very big thing. क्या होता है ना, लोग है शादी कर ली बच्चे पैदा करने ही है, इट्स अ वेरी वेरी, मतलब ये तो बिना डिग्री के पेरेंट्स हम कह सकते हैं, है ना, क्योंकि I am not talking personally about anyone, it's like कि हम कोई भी काम करते हैं, कोई भी जॉब लेते हैं, टीचिंग प्रोफेशन हो गया, आज मैं टीचर हूँ भाई, डॉक्टर है, इंजीनियर है, they all have their degrees, उन्होंने उतनी स्टडी की है। अब पेरेंट्स में क्या होता है कि कोई अगर कोई नया शादी करके आए हैं and then you getting a kid, लेकिन हमें अगर पेरेंटिंग करने आती नहीं तो ये दोनों पे इफेक्ट पड़ता है, पेरेंट्स पे तो पड़ेगा ही, उससे ज़्यादा बच्चे पे पड़ता है इफेक्ट। तो यही है कि अगर ऐसा लगता है कभी-कभी कि बस एक सेंस ऑफ अचीवमेंट हो गया कि आसपास वालों ने कहा अरे बच्चा कर लो, बच्चा कर लो, लेट हो जाएगी तो कर लिया, है ना। लेकिन वही है कि अगर आप उतना टाइम उतना इंपॉर्टेंस नहीं दे पाते हो तो बच्चे को लगता है कि बस हम तो उनके लिए एक है ना जरिया है, ठीक है भाई, कि आगे हम जो है उनके लिए कुछ करेंगे। So this I feel more acutely when they only focus on my performance rather than on my personal feelings and emotions. So ये ऐसा मैंने रैंडम आंसर लिखा है कि ऐसा फिर लगता है भाई कि उन्हें जो है मेरे परफॉर्मेंस पे कि स्कूल में अच्छा कर रहे हैं नहीं, वहीं फोकस करते हैं, इमोशंस पे कोई फोकस नहीं है। सो, यहाँ कहने का मतलब ये है दोनों जनरेशन्स को देखो, आपको भी पेरेंट्स की बात समझनी चाहिए क्योंकि there is a generation gap, वो किस सिचुएशन में है, उनको चीज़ें भी करनी है, तो हम उनकी चीज़ें समझे भाई, कहीं ना कहीं वो सही हैं, and on the other hand उन्हें जो है बच्चों के इमोशंस भी समझने चाहिए, ठीक है। चलो, तो this this is the answer. If you want quickly take a screenshot of it. Moving on to question number 2. Question number 2 says, what according to Padma's father is the identity of a woman? Do you agree with him? तो अगेन दो सवाल है, पद्मा के पापा के हिसाब से जो है किसी वुमेन की, किसी औरत की पहचान क्या होती है और क्या आप उनकी इस जो है डेफिनेशन से, उनकी राय से आप अग्री करते हैं कि नहीं। So let's look at the answer. According to Padma's father, it is the marriage that lends identity to a woman. In other words, a woman's identity depends on the identity of her husband. A woman on her own has no identity as such. तो पद्मा के फादर के अनुसार कि कोई मैरिज यानी शादी करने के बाद ही वुमेन को अपनी आइडेंटिटी मिलती है। जैसे मान लो सरनेम लग गया तो वो उसकी आइडेंटिटी हो गई, तो बिना शादी किए वुमेन की अपनी खुद की कोई ऐसी आइडेंटिटी नहीं होती है, ऐसा पद्मा के फादर मानते थे।
नाउ अब मैंने नेक्स्ट पैराग्राफ में जो है आंसर दिया है कि मैं क्या उस बात से अग्री करती हूँ कि नहीं। So you can surely quote this answer on your own as well. It is very difficult for me to agree with the view of Padma's father. तो अब भाई मैंने लिखा है कि मेरे लिए काफ़ी मुश्किल है पद्मा के फादर के व्यू से अग्री करना। It is male chauvinism that thinks women inferior to men. Now ये काफ़ी अच्छा वर्ड है। अगेन मैं कहती हूँ कि आप क्यों यहाँ पे आंसर्स देख रहे हो भाई, क्योंकि आपको क्रिएटिव वर्ड्स मिलेंगे। You guys are not in class fourth और फिफ्थ कि आप भाई बेसिक आंसर लिख दो तो अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। नाइन्थ ग्रेड में हो तो नाइन्थ ग्रेड के हिसाब की इंग्लिश लिखो। सो मेल शॉविनिज्म, शॉविनिज्म का मतलब बेसिकली ये होता है, it is a belief that, एक बिलीफ है, एक मान्यता है that men are superior to women, है ना। ये एक ऐसा टाइप का बिलीफ होता है, मेल शॉविनिज्म कहते हैं। स्पेलिंग ये है C H A U V I N I S M, लेकिन इसको प्रोनाउंस अपन शॉ, शॉ होता है ना शॉ, कोई भी प्रोनाउंसिएशन उच्चारण हिंदी में लिख लिया करो, मैं हमेशा कहती हूँ, ठीक है। शॉ वे वी निज्म क्यों लिख रही हूँ, क्योंकि बेटा दस दिन बाद उठाओगे फिर चौविनिज्म भूलने लगोगे उसको, शॉविनिज्म है वो, ठीक है। सो, एक ऐसा बिलीफ है जहाँ पे ऐसा माना जाता है कि भाई men are superior to women. So मैंने वही लिखा कि इट इज मेल शॉविनिज्म जिसको लगता है कि वुमेन उनसे इंफीरियर है, ठीक है, यानी उनसे नीचे है। In reality there is no difference between a man and a woman. They both have their own independent identity and should be treated on equal terms. कि उन दोनों की अपनी खुद की एक अलग पहचान है। अब इक्वल का मतलब मैंने वही कहा जो पचास किलो वाला एग्जाम्पल दिया भाई कि अगर um, मेल पचास किलो उठा रहा है तो फीमेल भी वो उठाए, नहीं। इक्वालिटी का मतलब है उनके खुद की अपनी आइडेंटिटीज हैं कि अगर हम माने वुमेन पेशेंट हैं तो हम मान सकते हैं मेन जो है कंपैरेटिवली थोड़े मसल पावरफुल हैं, है ना। अब वुमेन जो है बच्चा पैदा कर सकती है, भाई वो तो कितना पेनफुल रहता है। On the other hand man जो है कुछ और दूसरे काम संभाल सकते हैं। मतलब फॉर एग्जांपल दे रही हूँ कि ऐसे ऐसे जो है उन दोनों की अपनी खुद की आइडेंटिटी है एंड उन्हें जो है they should be treated on equal terms. There are several instances to prove that women are no way inferior to men. तो यहाँ मैंने इंस्टेंसेस का मतलब होता है बेटा एग्जाम्पल। अब एग्जाम्पल काफ़ी बेसिक वर्ड है, इसलिए इसकी जगह मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप इंस्टेंस लिखा करो। तो ऐसे बहुत सारे इंस्टेंसेस या एग्जाम्पल हैं जिससे हमें पता चला कि भाई वुमेन सब कुछ कर सकती हैं। तो मैंने यहाँ कुछ जो है बहुत ही प्रसिद्ध नाम लिखे हैं, Rani Lakshmibai, Mrs Indira Gandhi, Kalpana Chawla, Sunita Williams and Sania Mirza are some of the examples to prove that women too have their own individuality. यानी कुछ एग्जाम्पल है जैसे हमें पता है कि वुमेन के खुद की अपनी इंडिविजुअलिटी है। यानी रानी लक्ष्मीबाई भाई उस टाइम में जो है उन्होंने कितनी लड़ाई करी थी अकेले, है ना, अपने शासन को, अपने राज्य को बचाने के लिए, बीइंग अ वुमेन।
आप बोलो इंदिरा गांधी जी, उन्होंने कितनी अच्छे तरीके से हमारी कंट्री को संभाला। कल्पना चावला, सुनीता विलियम्स, सानिया मिर्जा, बहुत सारे एक्स वाई जेड, आजकल तो खैर बहुत ही ज़्यादा एग्जाम्पल्स हैं हमारे लिए, और जो कि हमें बताते हैं कि भाई women have their own individuality. और ये तो प्रसिद्ध नाम है, एवरी वुमेन, चाहे आपकी मम्मी हो, होम मेकर हो, कोई भी हो, उनकी खुद की सबकी आइडेंटिटी है। क्योंकि बेटा एक बात याद रखना, घर मैनेज करना कोई आसान काम नहीं होता है, खुद करके देखोगे तो सब पता चलेगा, right? So every women and every man have their own identity. Clear है? बढ़िया है आंसर। चलो आ जाओ, coming to question number 3। What question did Padma ask that her mother calls senseless? Padma ने ऐसा क्या सवाल पूछा था जो उसकी माँ कहती है कि ये तो बहुत ही बेतुका सवाल है, बहुत ही सेंसलेस है। Why did Padma's mother call it senseless? उन्होंने इसको सेंसलेस क्यों कहा, एक्सप्लेन कीजिए। So here is the answer. The questions that her mother calls senseless is, what if one does not get married? यानी पद्मा ये, तभी डबल इन्वर्टेड कॉमास में है, यानी ये डायरेक्ट स्पीच है। पद्मा पूछती है कि अगर कोई औरत शादी नहीं करती है तो क्या हुआ। So Padma's mother firmly believes that marriage lends identity to a woman and that a woman without a husband is nothing. यहाँ पे फर्मली का बेसिकली मतलब होता है स्ट्रांगली। स्ट्रांगली की जगह मैंने लिखा है फर्मली। सो अगेन ये आपके लिए एक अच्छा वर्ड है, यानी वो बहुत ही ज़्यादा बोलते हैं ना, एकदम आप कट्टर तरीके से किसी चीज़ को मानते हो कि एक पति ही एक औरत को उसकी आइडेंटिटी, उसकी पहचान दे सकता है। So when Padma questions the importance of husband or marriage in connection with women's identity, her mother gets irritated and calls her question senseless. जब पद्मा वही सवाल उनसे पूछती है कि भाई शादी है, हस्बैंड है, उसके कनेक्शन में कुछ भी सवाल पूछती है कि क्या हुआ कि वो पति किसी का मर गया या वो बंदी जो है शादी नहीं करना चाहती है, तो क्या, तो उसकी मम्मी इरिटेट हो जाती है, क्योंकि ऐसा होता है, कुछ प्रथाएं बस चलती आ रही हैं, उनका हमने सेंस निकाला ही नहीं है। तो आज अगर हमारी आने वाली पीढ़ी सवाल पूछती है तो हम कहते हैं सेंसलेस, ठीक है। तो यही सेम केस हुआ पद्मा एंड उसकी माँ के साथ। क्लियर है? चलो coming to question number 4, what is the injustice that Padma talked about? किस जो है नाइंसाफी की बात है, इनजस्टिस की बात है जो जिसकी बात पद्मा ने की है इस लेसन में। So the injustice that Padma talked about is that of a woman's life becoming hell after her husband's death. यानी उसकी माँ ने जैसे कहा था कि अगर वो पूछती है ना किसी का पति मर गया तो, तो वो कहती हैं कि उसका जीवन तो नर्क जैसा हो जाएगा, पेनफुल, यानी उसकी कोई लाइफ ही नहीं है अगर उसका पति मर गया। She does not like the idea that a woman's identity should be so dependent on her husband. तो सही अच्छा नहीं लगा कि भाई एक औरत की ज़िंदगी इतना ज़्यादा डिपेंडेंट हो अपने हस्बैंड पे। अब इस चीज़ को उल्टे तरीके से मत लो, इसका मतलब ये नहीं है कि it's not good to get married. देखो हर चीज़ जो होती है ना लाइफ का एक फेज होता है। हम नहीं कहते मैरिज इज लाइफ, Marriage is a part of life, ठीक है, जिंदगी अलग है भाई, हमें क्या करना है, हमें अपना करियर बनाना है, अपने घर को देखना है, पेरेंट्स को देखना है, अपनी जो अगर हम मैरिज करते हैं उस लाइफ को देखना है। एंड मेन गोल क्या होता है कि हम खुद को पहचाने, है ना, स्पिरिचुअलिटी में जाएं, दुनिया क्या है, यानी इस टाइप के क्वेश्चंस को हम सर्च करें। तो यहाँ पे क्या होता है, उसे ये लगता है कि भाई पूरी ही ज़िंदगी तुमने एक आदमी के ऊपर कर दी, एंड अगर वो मर जाए तो ज़िंदगी हेल है, एंड डेथ तो भाई किसी के हाथ में नहीं है, इट्स नेचुरल। सो यानी यहाँ पे वही उसे लगती है काफ़ी बहुत अजीब सी बातें, तो इसलिए वो जो है काफ़ी इरिटेट हो जाती है। She has come to believe that home in fact is a place of bargaining and women should refuse to live in such a place. तो उसे खुद लगने लगा कि यार बाहर की दुनिया तो अलग छोड़ो, घर में ही अगर ये थिंकिंग है, ये बिलीफ है कि हमें जो है बार्गेन करना पड़ रहा है अपनी खुद के राइट्स के लिए, भाई ये तो हमारे बेसिक अधिकार हैं, तो फिर लड़कियों को तो ऐसी जगहों पर रहना ही नहीं चाहिए। यानी रहना नहीं चाहिए का मतलब ये नहीं कि घर से भाग जाओ, ऑफ कोर्स नहीं, इसका मतलब ये है कि हमें चेंज लाने की ज़रूरत है। अब वो छोटी छोटी एक्टिविटी से लाओ, कैसे भी लाओ, चेंज का मतलब नहीं लड़ने निकल जाओ, बहुत तरीके से चेंज आ सकते हैं लाइफ में, ठीक है। तो स्मार्टली जो है आप अपने घर में भी जिसकी ऐसी मेंटालिटी है उसमें चेंज ला सकते हैं। Now question number 5, sketch the character of Padma. These are one of the I think most asked questions हैं ये। अच्छा, अब स्केच का मतलब क्या है, जो कुछ लोग पेंटिंग में इंटरेस्ट रखते हैं, आर्टिस्ट, उनको मजा आ गया कि पद्मा की ड्राइंग बनानी है। ना बाबा ना, स्केच द आर्टिस्ट का मतलब क्या, ओ स्केच द कैरेक्टर का मतलब होता है कि आपने जो स्टोरी पढ़ी, अब उसमें आपने दिमाग लगाया होगा ना कि ये बंदी किस टाइप की है, पद्मा की जिसकी हम बात कर रहे हैं, the girl is of what type, उसकी क्या क्या क्वालिटीज थी, है ना, किस टाइप का उसका बिहेवियर हमें दिखा, तो वो आपको बताना है। So let's talk about Padma भाई। Padma is a young girl with modern outlook, यानी वो यंग लड़की है जिसका एक मॉडर्न आउटलुक है। She feels aggrieved and agitated by the uncharitably orthodox attitude of the society toward women. ये आपके लेसन की ही लाइन है, aggrieved and agitated, यानी काफ़ी ज़्यादा वो परेशान और गुस्से में रहती है, उसको चीज़ें नाराज़ भी रहती है कि ये चीज़ अच्छी नहीं लगी, किसकी, सोसाइटी की टूवर्ड्स वुमेन। ऑर्थोडॉक्स एटीट्यूड का मतलब होता है, ऑर्थोडॉक्स बेसिकली एक पहले से मानी जाने वाली प्रथा कि ऐसा ही होता है कि भाई औरत को तो इंफीरियर माना ही जाता है, तो सोसाइटी का जो ऑर्थोडॉक्स एटीट्यूड है वो उसे नहीं पसंद था। She repeatedly questions her parents about the rights and the identity of a woman and asks them whether her identity is subject to her marriage. और उनसे बार बार वो सवाल पूछती है कि भाई क्या मेरी आइडेंटिटी सिर्फ मैरिज से ही है। As a young woman, she craves for an identity of her own and believes in the equality between man and woman. So as a young girl, भाई उसे इतनी दुनिया देखी नहीं थी, वो तो फ्रेश माइंड है, और फ्रेश माइंड ज़्यादातर जो है सोचता है इन चीज़ों को कि भाई क्यों भेदभाव किया जाता है मैन और वुमेन के बीच में।
Question 6, Padma's mother is the true image of a typical traditional woman, elaborate. तो कहानी पढ़ के कहीं ना कहीं समझ आया होगा कि पद्मा की जो मदर का रोल है वो एक बोलते हैं ना टिपिकल एकदम इंडियन वुमेन जो है, टिपिकल ट्रेडिशनल वुमेन का है, जिसको भाई यही सिखाया गया है कि भाई पति ही सब कुछ है तुम्हारा, तुमको जो है उन्हीं के अंडर में रहना है, अपनी कोई, कोई खुद की आइडेंटिटी नहीं है, कुछ नहीं करना तुमको खुद के लिए। तो आपको एलैबोरेट करना है भाई इसी बात को। सो ये रहा answer. Padma's mother is the true image of a typical traditional woman. She cannot even imagine of having an independent identity from her husband. यानी वो खुद इमेजिन भी नहीं कर सकती, सोच भी नहीं सकती कि हस्बैंड के बिना उनकी कोई आइडेंटिटी है भी कि नहीं। She does not think that she is in any way different from him. And ये लेसन में हमें काफ़ी बार देखने को मिला है कि वो, वो ये कहती हैं कि भाई मैं उन्हीं के जैसी हूँ। जैसे पद्मा ने एक लाइन कही थी कि पापा फादर हैज़ नो हार्ट, यानी उनके पास दिल नहीं है क्या? तो माँ कहती है नहीं नहीं ऐसा नहीं है कि मेरे पास दिल नहीं है। तो पद्मा कहती है मैंने आपके बारे में तो कहा ही नहीं। सो द मदर सेज कि मैं उनसे अलग नहीं हूँ, अगर तुमने उन पे इल्ज़ाम लगाया यानी मुझ पे इल्ज़ाम लगाया। She tells her daughter my identity is linked with his and I cherish the bond. मेरी जो पहचान है उनसे जुड़ी हुई है और मुझे ये बॉन्ड बहुत पसंद है। She strongly believes that a woman without husband has no existence at all and a woman should always comply with what her husband asks and never ask any question. तो उन्हें ये लगता था कि बिना हस्बैंड कोई आइडेंटिटी नहीं है, ज़्यादा सवाल जवाब उसे नहीं पूछने हैं, जैसा वो कहेंगे वैसा उन्हें करते जाना है। ठीक है, तो ये है पद्मा की माता जी का जो है टिपिकल ट्रेडिशनल जो है नेचर हम कह सकते हैं। डन है, चलो क्वेश्चन 7 पे आओ। Discuss the main idea contained in the text. कब से हम वही बात ही कर रहे हैं कि इस पूरे टेक्स्ट का मेन आइडिया क्या है। Again identity of a woman पे ही पूरी चीज़ें बेस्ड हैं, बस आपको क्वेश्चन पूछने के तरीके अलग हो सकते हैं, तो उसमें कंफ्यूज मत होना। ठीक, चलो। The main idea contained in the text is the identity of a woman. A woman is in no way inferior to men, hence she should enjoy equal rights and should have an identity of her own. She should not be dependent on marriage or her husband for her identity. इसका मतलब अगेन ये नहीं है कि आप मैरिज है, आप अपने पार्टनर के साथ खुश हो तो आपको खुश नहीं होना है। इसका मतलब ये है कि even if you have a partner और you don't, still you have an independent identity. If you are married, if you cherish the bond, that's true. लेकिन उसके बिना तुम्हारी खुद की भी कोई आइडेंटिटी है, you know that you can take your own stand. तुम्हें कोई चीज़ पसंद नहीं है कि नहीं ये नहीं है करना है, तो you can talk about that, right. तो खुद की एक आइडेंटिटी होनी चाहिए। Moving to question 8, why is the lesson called Dharam Juddha? Give reasons. This is again a good question. ये आई थिंक अगर किसी को याद हो तो बताना कमेंट सेक्शन में कि यस मैम वी रिमेंबर कि जो है पिछले वीडियो में मैंने एक्सप्लेनेशन में समझाया था कि इस लेसन का नाम dharam juddha क्यों है। तो किसी को याद हो सिर्फ इतना बता दो कमेंट वाले सेक्शन में, यस, ठीक है, यस मैम वी रिमेंबर। चलो, तो लेसन का नाम dharam juddha क्यों पड़ा और ज से युद्ध क्यों है, तो अगेन मैंने बताया राजस्थानी जो है पोएट उन्होंने लिखी है ये। तो बेसिकली ये युद्ध है, लेकिन देसी भाषा में हम ज करके कहते हैं, या फिर हिंदी में वैसे तो वो, वो कहा जाता है, है ना, वो वहाँ पे है, लेकिन कुछ लोग बो कहते हैं, है ना, वो कहते हैं, तो वो थोड़ा देसी टाइप की भाषा आ जाती है। तो इसलिए ये है तो युद्ध, लेकिन लिखा कैसा है, युद्ध टाइप। सो अगेन मैं आपको रिकॉल करा देती हूँ जो मैंने कहा था कि ये जो नाम है बेसिकली महाभारत और रा-, अ, महाभारत के टाइम का जो है एक, अ, टर्म लिया गया है इसमें, जब कौरव और पांडव इनके बीच में युद्ध होने वाला था, क्या था कि नहीं भाई, तो उसमें अर्जुन जो है बहुत ही कंफ्यूज्ड हो गए थे, क्योंकि उन्हें युद्ध करना था अपने खुद ही के लोगों के साथ, अपने खुद ही के परिवार वालों के साथ। तो वो बहुत ही दुविधा में है कि मैं क्या करूं। तो जब कृष्ण जी ने उनसे कहा था कि भाई dharam juddha, इसका मतलब होता है righteousness, to stand for righteousness, सही के लिए खड़े होना, अब चाहे सामने कोई भी हो, तुम्हारे अपने ही क्यों ना हो। सो, यहाँ पे dharam juddha नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि पद्मा जो है she is standing for her rights. अब चाहे वो उसके पेरेंट्स हो, कोई हो, वो अपने राइट्स लिए खड़ी है कि एक वुमेन की आइडेंटिटी क्या है। तो इसी को हमने आंसर में डाला है और इस टाइप का आंसर लिखोगे बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे भाई, फुल ऑन। तो आ जाओ, the title Dharam Juddha reminds me of instance from the Mahabharata, the battle between the Kauravas and the Pandavas. Lord Shri Krishna encouraged Arjun to raise arms against his elders and the gurus on the plea that it was a dharam yuddha, a war for righteousness. Plea का बेसिकली मतलब होता है यहाँ पे P L E A, plea का मतलब होता है सिचुएशन, है ना, यहाँ पे प्ली का मतलब है सिचुएशन, सिचुएशन या कंडीशन समझ सकते हो। A man should not hesitate in raising arms against injustice, no matter that it has been committed by his near or dear ones. यानी, और ये बहुत ही सही बात है, अगर पेरेंट्स जो है अपने बच्चे कहीं रॉन्ग हो, अगर उनका बचाव करे, so that is not good. If your kid अगर कोई भी रॉन्ग है तो आप उसे समझाओ, अच्छा सबके सामने नहीं बोलना लेकिन समझाओ। क्यों? क्योंकि अगर आज नहीं समझाया ना तो बड़े होके वो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पनपने लगती हैं। तो यहाँ पे वही है कि अगर तुम्हारे सामने कोई भी हो लेकिन you need to stand for against injustice. In the given lesson, Padma challenges her parents on the question of women's right, her independent identity. It is because of the spirit of challenge that the lesson is called Dharam Yuddha. क्योंकि एक चैलेंज का स्पिरिट है, चाहे उसके पेरेंट्स है, फिर भी वो अपनी बात रख रही है वहाँ पे कि मम्मा पापा ये चीज़ सही है। तो इसलिए जो है इस लेसन का नाम क्या लिखा गया है, इसका नाम है dharam juddha. सो ये तो खत्म हुए अपने क्वेश्चन आंसर्स। अब उसी के बाद जो है आपका आता है कॉम्पोजिशन, जिसे हमने ऑलरेडी कवर किया है इसमें। एंड कॉम्पोजिशन इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम में बहुत ही डन है, क्वेश्चन तो आएगा ही। तो जैसे पैराग्राफ राइटिंग होता है, लेटर राइटिंग, तो चैप्टर वाइज भी कवर करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पे आ जाओ कॉम्पोजिशन में, नंबर वन आपको क्वेश्चन दिया है, Write a paragraph in about 100 words on the status of women in our society. यानी आपको पैराग्राफ राइटिंग करनी है। अब मैं तुम्हें कोई भी बात बताऊं कि चाहे लेटर राइटिंग हो बेटा, नोटिस राइटिंग हो, किसी भी टाइप की राइटिंग हो, क्वेश्चन आंसर लिखने हो, तुम्हें क्या लिखने आना चाहिए? Paragraph. It is very important. अब कुछ बच्चों को लगता है मैम ये तो बहुत ही आसान सी चीज़ है। सो, आसान तो है, बट अगेन अपनी क्लास याद रखा करो, कौन सी क्लास में हो, class 9 में हो, तो वो बच्चों वाले पैराग्राफ्स मत लिखना। कोशिश करो when you are beginning कोई कोट लिख दो, कुछ भी दिमाग में याद आ जाए वो लिखो कि कोई कहीं अगर मान लो स्टेटस ऑफ वुमेन की बात है तो तुम्हें किसी की कोई कही हुई बात याद, याद आ गई, उसे कोट करके लिख सकते हो, या कोई डेटा पता हो उसे कोट करके लिख सकते हो, या फिर अगेन अच्छे सिनोनिम्स यानी पर्यायवाची वर्ड यूज करके अपने पैरा को और भी ज़्यादा क्रिएटिव बना सकते हो। सो अगेन पैराग्राफ राइटिंग मैं तो आपको बताऊंगी ही, but do things on your own. बिल्कुल सजी हुई थाली दे दूंगी तो ऐसा लगता है तुम लोग खुद से करोगे नहीं। So do one thing, you have all the options, you just pause the video. आप अपनी रफ कॉपी में खुद के हिसाब से भी पैराग्राफ लिखो। सबसे पहले मैं जैसे भी पढ़ाऊँ मेरी बस बात मानते जाओ, ठीक है। अब ये नहीं कि मैम फॉरवर्ड कर लिया, हमने पैराग्राफ देख लिया, चलो हो गया काम, ठीक है। अब जरूरी नहीं एग्जाम में सेम पैराग्राफ आए, कोई और हेडिंग आ गई, फिर कैसे लिखोगे? तो सिंपल सा काम है, 2 मिनट पॉज करना, अपने हिसाब से अपनी थिंकिंग से लिखो पैराग्राफ इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, ठीक। फिर मैंने जो पैराग्राफ लिखा है उसे देखो और सोचो कि आप अपना पैराग्राफ कैसे इंप्रूव कर सकते हो। तो इस टाइप से बेटा तुम्हें कभी भी कोई भी पैराग्राफ राइटिंग आए तो तुम आसानी से लिख सकते हो। I hope it is clear. So beginning with the paragraph, the status of women depicts the social, economic and mental condition in a nation. तो मैंने शुरुआत ऐसे की कंट्री की बात करते हुए कि स्टेटस ऑफ वुमेन, वुमेन का स्टेटस किस चीज़ में इंपॉर्टेंट है। तो मैंने ये कहा, एक आप अगर मैं तुम्हें बता दूं, किसी भी कंट्री को देखो, तुम उसको ये भी देख के पहचान सकते हो कि वो किस टाइप की कंट्री है, कि वहाँ पे वुमेन को किस तरह से रखा जाता है ना, उनका किस तरह से उनका इंपॉर्टेंस दिया जाता है, है ना। यानी उनके स्टेटस से क्या डिपिक्ट होता है, सोशल, इकोनॉमिक एंड आपकी कंट्री की मेंटल कंडीशन कैसी है, किस तरह की मेंटालिटी वो रखते हैं। लाइक like, बहुत ही बेसिक सी बात है, अगर जो है आप यही आइडेंटिटी नहीं देते हो, ये सोचते हो कि मैरिज ही सब कुछ है, तो हम मान सकते हैं कि वो तो काफ़ी जो है ना पुराने ज़माने की सोच है, है ना, बहुत ही जो है मेंटल कंडीशन उनकी इतनी ज़्यादा डेवलप्ड या मॉडर्न नहीं है। So women have been regarded as a symbol of spirituality in our scriptures. तो जब मैं इंडिया की बात करती हूँ, इंडिया में हमारे जो पुराने जितने भी स्क्रिप्चर्स हैं, रिलीजियस बुक्स हैं, या ना कहीं ना कहीं ये माना जाता है कि वुमेन को एक symbol of spirituality as a goddess माना जाता है, है कि नहीं भाई? Yet women were denied rights and equality in ancient Indian civilization. मतलब तुम जो है देवी भी मानते हो, इतनी सारी पूजा भी करते हैं हम, बहुत कुछ होता है, फिर भी फिर भी एंशिएंट इंडिया में जो है इंडियन जब सिविलाइजेशन हुआ तो इक्वल उस टाइम में भी राइट्स नहीं दिए गए थे। They have been treated badly and unequally to men.
सोशल ईविल्स, अब यहाँ पे हम कुछ सोशल ईविल्स की बात करेंगे जो हमारी कंट्री में प्रिवेल करते हैं, सच एज डाउरी, दहेज, जो कि ब-, लोगों को लगता है हट गया है, तो आप और हम सब भी जानते हैं ये नहीं मिटा है, चाहे वो फ्रेंडली वे में हो, यानी चाहे वो फॉर्मल हो इनफॉर्मल हो, डाउरी कहीं ना कहीं रहती है जिसे दहेज कहते हैं। सती सिस्टम होता है, चाइल्ड मैरिज है, फीमेल इन्फेंटिसाइड वो widely prevalent in the early ages, यानी कुछ कुछ ऐसे सिस्टम की अगर हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो wife also has to die, ये भी एक सिस्टम रहता था। चाइल्ड मैरिज, बचपन में ही शादी करा दो। फीमेल इन्फेंटिसाइड, एंड इन्फेंटिसाइड का मतलब है कि बेटी पैदा हुई तो उसे मार डालना वहीं के वहीं। तो ये सारी जो है अर्ली एजेस में बहुत ज़्यादा चलती थी। The spread of education and self consciousness among women has led to their progress over the period. और ये चीज़ हमेशा याद रखना, आपकी लड़ाई कोई और लड़ने नहीं आता है, you have to do it on your own. तो वैसे ही कहीं ना कहीं वुमेन में जो है सेल्फ कॉन्शियसनेस आई, अवेयरनेस आई, एंड तब जो है वो जाके थोड़ा थोड़ा अपने लिए प्रोग्रेस कर पा रहे हैं। तो मैं यही कहती हूँ कि अगर किसी को if you want to do that कि यार नहीं ये मेरा हक है, so you have to fight it for your own. Don't expect कि यार कोई आएगा, कोई दूसरे आएंगे, कोई महान लोग आएंगे जो तुम्हारे लिए लड़-, लड़ के जाएंगे या तुम्हारे राइट्स ले पाएंगे। तो वही है, वुमेन को अवेयरनेस आई, बाकी कंट्रीज में भी देख के समझा कि भाई ये सब राइट्स इक्वली मिलने चाहिए। Women of today are empowered, again we know it, आज की जो वुमेन है वो काफ़ी ज़्यादा एम्पावर्ड है। Also women are gaining advancements and success in each and every field, चाहे वो घर हो, चाहे वो बाहर हो, चाहे वो किसी भी टाइप का फील्ड हो, उसमें कहीं ना कहीं वुमेन जो है बहुत ही ज़्यादा एडवांस करती जा रही हैं। True female liberty is only achievable when people shift their restrictive attitudes and mindsets regarding women. तो इसमें लिबर्टी का मतलब होता है बेटा फ्रीडम, आज़ादी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कहा है कि सच्ची जो हम कह सकते हैं ना, मैं आज़ादी कब मिलेगी, लाइक आज़ादी तो मिल गई थी इंडिया को बहुत पहले, लेकिन सच्ची आज़ादी कब अचीव हो सकती है, जब लोग जो हैं अपने रिस्ट्रिक्टिव माइंडसेट, और लोग में सिर्फ मेन नहीं आते हैं, उसमें वुमेन भी आती हैं, क्योंकि आज तक भी फीमेल्स को ये ही माइंडसेट है कि भाई कहीं ना कहीं हमारा आइडेंटिटी किसी से लिंक्ड है, ये है, इसके बिना कुछ नहीं है भाई। लेकिन ऐसा नहीं है, अगर अपना रिस्ट्रिक्टिव एटीट्यूड माइंडसेट चेंज करेंगे तभी जाके हम ये कह सकते हैं कि सच्ची जो है आज़ादी हमें मिल गई है। Okay, I hope it is clear. So ये था अपना पहला पैराग्राफ राइटिंग, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना, हंड्रेड वर्ड्स के विदिन ही लिखना है, ठीक। Coming to question number two, question number two अच्छा है, क्यों? क्योंकि लेटर राइटिंग है एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि बेटा तुम्हें लिखना है लेटर यहाँ फ्रेंड को। Write a letter to your friend emphasizing equality between men and women. So letter to friend है, यानी दो टाइप के लेटर होते हैं, एक होता है फॉर्मल, दूसरा होता है इनफॉर्मल। दोस्त को लेटर लिखना है तो काहे की फॉर्मेलिटी भाई, तो these all come under informal letter. तो इसका क्या फॉर्मेट होता है वो हम डिस्कस करते हैं, लेटर किस तरीके से अपने को लिखना चाहिए। सो बिगिनिंग विथ, तुम्हें सबसे ऊपर लिखना है एड्रेस, ये किसका एड्रेस है भाई? ये सेंडर्स एड्रेस, उसके बाद डेट, उसके बाद तुम जो है यहाँ पे सैल्यूटेशन दे सकते हो, जो भी तुम्हारे दोस्त का नाम है, डियर मोहित, जैसे हमने लिख लिया। अब शुरुआत में तुम तो पहले हालचाल पूछना, I am doing good and hope the same for you, मेरा सब बढ़िया चल रहा है और उम्मीद है तुम्हारा भी सब बढ़िया ही चल रहा हो। आई, अब देखो एक चीज समझना, तुमको लेटर में पूरी कहानी नहीं देंगे, तुमको क्रिएटिविटी यूज करनी है। तुम्हें कह दिया कि तुम्हें बताना है equality between men and women, तो प्रैक्टिकली सोचो तुम अपने दोस्त को ऐसे ही किसी दिन खत लिखोगे कि भाई तेरे को पता है मेन एंड वुमेन में कितनी इक्वल नहीं, तो थोड़ी कहानी सोचो, थोड़ी कहानी बनाओ। तो जैसे यहाँ पे हमने क्या कहानी बनाई, हमने बताया कि भाई मैंने कोई सेमिनार अटेंड किया था अभी रिसेंटली, सो वो बेस था जेंडर इक्वालिटी पे, तो इस टाइप से थोड़ी बात आप जो है लेके जा सकते हैं। So let's read this. I attended a seminar based on gender equality and I would like to share the experience with you. It was, it was about how men and women still are not given equal opportunities when it comes to work or even identity. The social structure that prevails since long in such a way that girls do not get equal opportunities as men. Women generally are the caregivers in the family. Caregivers basically क्या होता है, वुमेन को यूजुअली हम एक तरह से मान लेते हैं कि नहीं भाई पूरे परिवार का ख्याल इन्हीं को ही रखना है। Even if the woman is working still ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आ ही जाती है कि कहीं ना कहीं, चाहे ये आपने खुद पर्सनली भी देखा हो, if a woman is working तो वो घर से निकलने से पहले पूरे घर के काम करके जाएंगे, बाहर जाके काम करेंगे, मतलब बाहर भी ऐसा रहता है मैक्सिमम टाइम घर से फोन आ रहा है, ये हो रहा है, and then when she returns again she has to do the work. तो ये एक जो है ना कैटेगरी दे दी जाती है कि women are the care giver of the family. Because of this women are mostly involve in household activities, और इसी के कारण कहीं ना कहीं उन्हें जो है सिर्फ घरेलू काम में ही इन्वॉल्व रहना पड़ता है। When women participate in the workforce, it increases the economic growth rate of the country increases. इसका मतलब क्या है देखो, एंड ये एक चीज़ बहुत ही अच्छी है, अगर कंट्री की वुमेन भी वर्कफोर्स में यानी काम काज में पार्टिसिपेट करती हैं तो पूरी कंट्री की इकोनॉमिक जो है ग्रोथ बढ़ती है, राइट right? तो ये जो है मैं अपने दोस्त को बता रही हूँ कि भाई ये ये हुआ था सेमिनार में। अब लास्ट जो है पैराग्राफ एक टाइप का कंक्लूजन टाइप का होता है। सो, मैंने कहा कि I feel we as men should also take initiative to promote equal rights to the women around us. तो आधे बच्चों को मजा आ गया होगा, पलक मैम लिख रही है I feel we as men, तो यहाँ मैं मैन नहीं हूँ, देख लो लेटर कौन लिख रहा है, राहुल की तरफ से लिख रहे हैं, ठीक है। तो राहुल खुद लड़का है और दूसरे लड़के को लिख रहा है, तो कह रहा है भाई हमें मैन यानी जो है आदमी होने के नाते हमें भी यार इनिशिएटिव लेना चाहिए कि सबको इक्वल राइट्स मिले। हमारी जितनी आसपास की वुमेन है, अपने घर से ही स्टार्ट करो, अपनी मदर, सिस्टर, वाइफ, इन सबसे स्टार्ट करके जो है हमें इक्वल राइट्स इन सबको देने चाहिए। Waiting for your reply on this, तो मैं तेरे रिप्लाई का इंतजार कर रहा हूँ कि क्या राय है तुम्हारी, ठीक है। देन लीव अ लाइन, क्या लिखोगे, योर्स ट्रूली लिख सकते हो, योर्स अफेक्शनेटली लिख सकते हो, ठीक है, राहुल।
सो ये आपने नाम लिखा अपना एंड दैट्स इट। ये था फॉर्मेट इसका, और लेटर को बहुत लंबा भी नहीं करना है, बहुत प्रिसाइज भी नहीं। आपको देखना है कि आपका कितने मार्क्स का लेटर है एंड कितना आप उस पर लिख सकते हो। बहुत लॉन्ग लॉन्ग स्टोरीज मत लिखना, ठीक है, बस प्रिसाइज करके आपको समझाना है, ठीक। I hope it is clear. All right, so with this we end the question answers of chapter number 1, जिसका नाम था dharam juddha. आई होप आपके सभी डाउट्स क्लियर हुए होंगे, एंड अगर हुए हैं so do tell me in the comment section. Video को लाइक एंड शेयर ज़रूर करेंगे, एंड आप अगर हमसे अपडेटेड रहना चाहते हैं, बिल्कुल ही जुड़े रहना चाहते हैं, तो हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, इंस्टाग्राम पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। See you all in the next session, जिसमें हम इसी पर्टिकुलर लेसन का ग्रामर सेक्शन डिस्कस करेंगे। Till then, good bye.